दुनिया भर के देश अब लड़ाकू विमानों और स्टील्थ बॉम्बर्स के बाद मिलिट्री ड्रोन हासिल करने के लिए जोर आजमाइश कर रहे हैं। मिलिट्री ड्रोन के इस्तेमाल के अपने फायदे हैं। यही कारण है कि अमीर से लेकर गरीब देश ऐसे मिलिट्री ड्रोन के पीछे पड़े हैं। उदाहरण के तौर पर अगर दुनिया का सबसे शक्तिशाली देश अमेरिका मिलिट्री ड्रोन के लिए पैसा झोंक रहा है तो मालदीव जैसा छोटा देश भी इसके पीछे पड़ा है। मिलिट्री ड्रोन वर्तमान में एक शक्तिशाली हथियार बनकर उभरे हैं। आर्मेनिया-अजरबैजान युद्ध, रूस-यूक्रेन युद्ध समेत कई सैन्य अभियानों में दुनिया ने ड्रोन की ताकत को देखा है। अमेरिका ने ड्रोन से ही अलकायदा सरगना अयमान अल जवाहिरी को काबुल में मार गिराया था। इसी कारण सभी देश शक्तिशाली मिलिट्री ड्रोन को हासिल करने के लिए रस्साकस्सी कर रहे हैं। ऐसे में जानें दुनिया के 10 शक्तिशाली ड्रोन के बारे में। नंबर एक, बोइंग एमक्यू अट्ठाईस घोस्ट बैट। बोइंग एमक्यू अट्ठाईस घोस्ट बैट को बोइंग ऑस्ट्रेलिया ने विकसित किया है। यह एक यूसीएवी है जिसमें आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का भी इस्तेमाल किया गया है। इसमें छठी पीढ़ी के लड़ाकू विमानों और बमवर्षक के साथ कम्युनिकेशन करने की क्षमता है। बोइंग एमक्यू अट्ठाईस घोस्ट बैट की रेंज 2000 समुद्री मील से अधिक है। नंबर दो, एम क्यू नौ रीपर। जनरल एटॉमिक्स एम क्यू नौ रीपर भले ही आज के मानकों के हिसाब से यह सबसे उन्नत ड्रोन नहीं है, लेकिन यह निश्चित रूप से सबसे व्यापक रूप से उत्पादित ड्रोन है। एम क्यू नौ रीपर की 300 से अधिक यूनिट का निर्माण किया जा चुका है। रीपर दुनिया का सबसे लोकप्रिय मिलिट्री ड्रोन भी है। भारत ने हाल में ही अमेरिका से एम क्यू नौ रीपर ड्रोन खरीदने का सौदा किया है। नंबर तीन, चेंगदू जीजे दो या विंगलूंग दो। जीजे दो या विंगलूंग दो चीन का शक्तिशाली ड्रोन है। इसके एक्सपोर्ट वेरिएंट को 2017 को सार्वजनिक किया गया था। इसे संयुक्त अरब अमीरात, पाकिस्तान और मिस्र जैसे कई देशों ने खरीदा है। यह ड्रोन 480 किलोग्राम किलो तक लेजर गाइडेड बम और मिसाइल ले जा सकता है। यह हवा से हवा में मार करने में भी सक्षम है। इसका नया वेरिएंट चेंगदू विंग लूंग तीन है, जो 2022 से सर्विस में है। नंबर चार, बीएई सिस्टम्स तारानिस या Dassault Neuron. British defence company BAE Systems ने फ्रांसीसी कंपनी डसॉल्ट एविएशन के नेतृत्व में यूरोपीय निर्माताओं की साझेदारी में तारानिस बटा डसॉल्ट न्यूरॉन नाम के ड्रोन को विकसित किया है। इसे दुनिया का सबसे शक्तिशाली और स्टील्थ तकनीक से लैस ड्रोन माना जाता है, लेकिन यह अभी तक परिचालन में नहीं आ सका है। नंबर पाँच, क्रेटोस एक्सक्यू अट्ठावन ए वालकीरी। क्रेटोस एक्सक्यू अट्ठावन ए वालकीरी एक एक्सपेरिमेंटल ड्रोन है। इसे अमेरिकी वायुसेना की रिसर्च लेबोरेटरी ने लो कॉस्ट एट्रिटेबल के तहत विकसित किया गया है। यह ड्रोन भी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से लैस है। वालकीरी ने 5 मार्च 2019 को एरिजोना के युमा प्रोविंग ग्राउंड में अपनी पहली उड़ान पूरी की थी। ऐसे एक ड्रोन की कीमत दो मिलियन डॉलर होगी।
नंबर छह, सुखोई एस सत्तर Okhotnik B. Sukhoi S सत्तर ओखोटनिक बी ड्रोन को रूस के पहले स्टील्थ लड़ाकू ड्रोन प्रोग्राम स्काट के जरिए डेवलप किया गया है। सुखोई एस सत्तर ओखोटनिक ड्रोन एल इकतीस टर्बोजेट इंजन से शक्ति पाता है। इसकी रेंज 6000 किलोमीटर तक है। यह 1000 किलोमीटर प्रति घंटे की टॉप स्पीड से उड़ान भर सकता है। यह तीन टन वजनी हथियारों के साथ उड़ान भर सकता है। नंबर सात, बेराक्टार टीबी दो। बेराक्टार टीबी दो तुर्की की बायकर कंपनी का बनाया गया एक लड़ाकू ड्रोन है। इस ड्रोन ने दुनिया के कई देशों में युद्ध और सैन्य झड़पों में अपनी क्षमता का प्रदर्शन कर चुका है। तुर्की की सेना के लिए 2023 तक इस ड्रोन की 600 से अधिक यूनिट का निर्माण किया जा चुका था। बेराक्टार टीबी दो का संचालन पाकिस्तान भी करता है। इस ड्रोन का इस्तेमाल दूसरे नागोर्नो काराबाख युद्ध में भी हुआ था। नंबर आठ, होंगडू जीजे ग्यारह। होंगडू जीजे ग्यारह चीन का एक स्टील्थ ड्रोन है। इसके बारे में बहुत कम जानकारी सार्वजनिक की गई है। इसे पहली बार 2013 में उड़ाया गया था और अक्टूबर 2021 में पहली बार चीनी एयर शो में प्रदर्शित किया गया था। इस ड्रोन में टेल नहीं है, जो इसकी गुप्त क्षमताओं की ओर इशारा करता है। इसके इंटरनल बे में 1800 किलोग्राम के हथियारों को तैनात किया जा सकता है। नंबर नौ, बेराक्टार किजिलेमा। बेराक्टार किजिलेमा ड्रोन को भी तुर्की की कंपनी बायकर ने बनाया है। इसे स्टील्थ तकनीक से लैस किया गया है ताकि दुश्मन को इसका पता न चल सके। यह ड्रोन तीस हजार फीट की ऊंचाई पर उड़ान भर सकता है। इसके अलावा यह 1500 किग्राम के पेलोड के साथ उड़ान भर सकता है। नंबर दस, अल्टेयर या सोकोल अल्टियस। सोकोल अल्टियस ड्रोन को 2019 में पहली बार देखा गया था। इसे पहले 2021 तक रूसी वायुसेना में शामिल करने की योजना थी, लेकिन अब तक सिर्फ तीन प्रोटोटाइप का ही निर्माण की ही खबरें आई हैं। अल्टेयर सोकोल अल्टियस ड्रोन के निर्माता का दावा है कि यह 24 घंटे कर उड़ान भर सकता है। इसके साथ ही यह 1000 किलोग्राम के पेलोड को भी ले जा सकता है।